इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट की इस सीरीज़ में हम लोग बात करेंगे, हम लोग देखेंगे कुछ एक्सक्लूसिव क्वेश्चंस फर्दर। जैसे सवाल यहाँ है, इन्वेस्टमेंट एनालिसिस से क्या मतलब है? इन्वेस्टमेंट एनालिसिस का मतलब होता है किसी अर्थव्यवस्था को या इकोनॉमी को पढ़ना, उसके अंदर इंडस्ट्रीज़ को पढ़ना और उसके बाद जिस कंपनी में पैसा लगाने जा रहे हैं उस कंपनी को पढ़ना। तो इकोनॉमी की एनालिसिस करना, इंडस्ट्री की एनालिसिस करना और कंपनी की एनालिसिस करना, इन तीनों को मिलाकर बोलते हैं इन्वेस्टमेंट एनालिसिस। जब कभी सरकार को पैसा चाहिए होता है तो सरकार कुछ कागज़ इशू करती है जिसके बदले पब्लिक से पैसा आता है, इसको बोलते हैं issue of government securities. Government securities कौन इशू करता है? सरकार के बिहाफ पर पैसा लाने के लिए गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ कौन इशू करता है? आरबीआई इशू करता है। इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव्स, जब भी कभी आप कोई निवेश करते हैं तो अपने ऑब्जेक्टिव्स, उद्देश्य को डिफाइन करते हैं। तो इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव्स डिफाइन करने को बोलते हैं पॉलिसी फॉर्म करना, पॉलिसी फॉर्मेशन, कोई एक नीति निर्धारण करना। इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव्स डिफाइन करने को, इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव परिभाषित करने को बोलते हैं पॉलिसी फॉर्मेशन करना। फिर भारत में पेपर करेंसी इशू करने का काम दो रुपये से लेकर दो हज़ार रुपये तक के जितने भी पेपर करेंसी है, भारत में मनी सप्लाई, मनी की मुद्रा की जो सप्लाई है उसको निर्धारित, उसको रेगुलेट करने का काम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया करता है। तो भारत में मनी सप्लाई कौन कंट्रोल करता है? आरबीआई करता है। शेयर्स खरीदने के लिए आपके पास एक ऑनलाइन अकाउंट होना चाहिए जिसका नाम है डीमैट अकाउंट या डी मटेरियलाइज अकाउंट। और डीमैट अकाउंट आप खोलने के लिए आपको कोई ना कोई ब्रोकर चाहिए। जैसे सेविंग अकाउंट खोलने के लिए, सेविंग बैंक अकाउंट खोलने के लिए कोई ना कोई बैंक चाहिए, वैसे ही शेयर ट्रेडिंग के लिए डीमैट अकाउंट खोलने के लिए कोई ना कोई ब्रोकर चाहिए। और भारत का सबसे बड़ा स्टॉक ब्रोकर है ज़ेरोधा। फिर Upstox, Angel Broking, H D F C Securities, Kotak Securities, ICICI Direct, ये सारे के सारे क्या हैं? ये सारे इंडिया के स्टॉक ब्रोकर हैं। डीमैट अकाउंट खोलने के लिए stock broker Zerodha, Upstox, Angel Broking, H D F C Securities, Kotak Securities, ICICI Direct, Sharekhan. इसके अलावा जब आप अपने पोर्टफोलियो को कई हिस्से में बांटते हैं, कुछ पैसा गोल्ड में, कुछ पैसा सिल्वर में, कुछ पैसा आप लगा रहे होते हैं कमोडिटीज़ में, कुछ रियल एस्टेट में, कुछ ज्वेलरी में, कुछ इंश्योरेंस में, तो पोर्टफोलियो कंस्ट्रक्शन को पोर्टफोलियो डिज़ाइनिंग भी कहते हैं। पोर्टफोलियो कंस्ट्रक्शन को पोर्टफोलियो डिज़ाइनिंग भी कहते हैं। आज के समय में आपको फाइनेंशियल एसेट्स में इन्वेस्ट करते समय शेयर्स, डिबेंचर्स, बॉन्ड, इंश्योरेंस, इन सब में इन्वेस्ट करते समय आप ऑनलाइन ऐप के थ्रू इन सब में इन्वेस्ट कर सकते हैं। इसमें आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। तमाम ऐप हैं जहां पर आप ऑनलाइन इन्वेस्ट कर सकते हैं, जिसमें अगर बात करें तो ऑनलाइन इन्वेस्टमेंट के लिए हमारे पास टाइम्स ऑफ इंडिया ग्रुप की ई टी मनी, ग्रो ऐप, ऐसे बहुत सारी ऐप्स हैं। तो फाइनेंशियल एसेट्स के लिए आज के समय में बहुत सारी ऐप्स के थ्रू आप इन्वेस्ट कर सकते हो, जिसमें आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है, किसी से फेस टू फेस मिलने की ज़रूरत नहीं है। No face to face interaction is required for investing into financial assets. Financial assets में निवेश करने के लिए कोई भी आपको फेस टू फेस कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, आप ऑनलाइन ये काम कर सकते हैं। इसके अलावा अगर बात करें तो इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट में एसेट्स को बांटा जाता है। इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट बताता है कि अपनी संपत्तियों को किसी एक जगह निवेश मत करिए, अपनी एसेट्स को डाइवर्सिफाई करके रखिए। अगर आप किसी कंपनी में स्टॉक खरीदने जा रहे हैं तो एक स्टॉक में पैसा मत लगाइए, डिफरेंट स्टॉक्स का सिलेक्शन करिए और अपने इन्वेस्टमेंट करते समय एक स्ट्रैटेजी बनाकर इन्वेस्टमेंट करें ताकि आपको बेहतरीन रिस्क कम से कम हो और रिटर्न ज़्यादा से ज़्यादा हो। इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट के ऑब्जेक्टिव क्या होते हैं? हमारे फंड्स की ग्रोथ होती रहे, हम महंगाई का सामना कर सकें, हमारे टैक्स में सेविंग हो सके। हम इन्वेस्ट करते हैं ताकि हमारा जो बेसिक मूलधन है वो बढ़े, फंड बढ़े, हमारा टैक्स में कुछ राहत मिले, टैक्स लाइबिलिटी हमारी कम हो, हमारी इतनी अर्निंग हो कि हम महंगाई का सामना कर सकें। ठीक है, फिर फंड्स को कलेक्ट करने के लिए पूरी दुनिया में दो चीज़ें होती हैं, एक होते हैं डेट फंड्स और एक होते हैं इक्विटी फंड्स। तो फंड्स को कलेक्ट करने के लिए एक होते हैं डेट फंड्स। डेट फंड्स का मतलब होता है जब कंपनी उधार लेके काम चलाएं, और एक होता है इक्विटी, मतलब जब कंपनी लोगों से पैसा लेके उनको मालिक बना दे। तो जब उधार लेके काम चलाते हैं तो बोलते हैं डेट फंड्स, और जब कंपनी लोगों से पैसा लेके उनको मालिक बना दे तो उसको बोलते हैं इक्विटी फंड्स। तो भारत में इक्विटी फंड्स ज़्यादा पॉपुलर हैं, डेट या डिबेंचर के थ्रू पैसा लेना उतना पॉपुलर नहीं है। भारत में कंपनीज जब लोगों से पैसा लगवाते हैं तो उन लोगों को कंपनीज शेयर होल्डर या मालिक बना देती हैं और उनको जो कागज़ इशू करते हैं उसको बोलते हैं इक्विटी या शेयर इशू करना। भारत में डिबेंचर के थ्रू पैसा लेना उतना ज़्यादा लोकप्रिय तरीका नहीं है।